दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम गए थे गोड्डा के यामाहा शोरूम, तो बाइक के रिव्यू करने के लिए गए तो मुझे एक बाइक दिखी डिस्प्ले पर और फ्रंट पे ये बाइक थी। तो मैंने फिर गौर किया कि ये बाइक का न्यू लुक न्यू डिज़ाइन क्यों ना आपको ये वीडियो दिया जाए, और मैंने इस बाइक का वीडियो शूट किया है और इसका रिव्यू किया है। आप देख सकते हैं, आप दूर से देखेंगे तो आपको ऐसा महसूस होगा कि ये ऐसी सीरीज के तौर पे लगाया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, ये एफ जेड एस है और इसमें एडवांस फीचर्स ऐड किया है कंपनी ने और न्यूली लॉन्च किया है। तो चलिए दोस्तों क्या क्या मिलता है। सबसे पहले आप बदलाव देखेंगे तो हैंडल बार पे आपको मिलेगा, आपको यहाँ पे एक हैंडल बार में एक गार्ड मिल जाता है जो कि आप देख सकते हैं। और यहीं पे आप देखेंगे तो मिरर कंसोल के ऊपर आपको यहाँ पे एक विंड स्क्रीन मिलता है जो कि बाइक का लुक फ्रंट से काफ़ी इन्हेंस करता है और एक न्यू लुक और एक न्यू डिज़ाइन मिलता है। स्प्लिट में कंपनी आपको सीट प्रोवाइड कर देती है और रियर टेल लैम्प मिलता है आपको एलईडी का और इंडिकेटर मिल, मिल जाता है आपको नॉन फ्लेक्सिबल हेलोजन का। बाकी आप देख सकते हैं रियर में भी आपको डिस्क का फीचर्स देखने को मिलता है। रियर टायर साइज़ की अगर बात की जाए तो वन फोर्टी बाई एट्टी का आपको रियर में टायर साइज़ देखने को मिलता है। सत्रह इंच का आपको यहाँ पे एलॉय व्हील्स दोनों बाइक ये दोनों फ्रंट में दोनों चक्कों में मिल जाता है, फ्रंट में और रियर में। और फ्रंट का जो टायर साइज़ है फ्रेंड्स वो है हंड्रेड बाई एटी का, सत्रह इंच का एलॉय व्हील्स के साथ। बाकी सिंगल चैनल एबीएस का फीचर्स देखने को मिलता है, एफ जेड एस का ब्रांडिंग और लुक और डिज़ाइन देख सकते हैं। और ये है बाइक, ये है फ्रेंड्स इस बाइक का मैट ग्रे कलर। और यदि आप इसमें और कलर ऑप्शन आप देखना चाहते हैं तो और भी आपको कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जितने भी Yamaha FZS में कलर ऑप्शन है सभी कलर ऑप्शन के साथ इस बाइक को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में फिर से लॉन्च किया है और न्यू फीचर के साथ। बाकी स्मार्ट एक्स कनेक्ट का फीचर्स भी देखने को मिलता है। बाकी आप लुक और डिज़ाइन देख सकते हैं, रियर का काफ़ी धांसू और काफ़ी इन्हेंस लुक आपको देखने को मिलता है। यहीं पे दोस्तों हम माइलेज के बारे में बात कर ले तो माइलेज अराउंड 40 टू 45 का एवरेज बताया जा रहा है कि कंपनी की तरफ से कि ये बाइक निकाल लेती है। लेकिन मेरा जहाँ तक ओपिनियन है कि फुल सर्विस और कंडीशन में रखने के बाद माइलेज आराम से 50 तक का निकाल लेगी Yamaha FZS। और एक चीज़ मैं बता दूं दोस्तों कि बाइक की स्पीड और लेंथ के हिसाब से बाइक माइलेज देती है। जिस प्रकार से आप बाइक को यूज करते हैं, जिस हिसाब से आप oil time to time change करते हैं, उसी हिसाब से बाइक की कंडीशन और माइलेज वगैरह देती है। बाकी आप कुछ इस प्रकार से लुक देख पा रहे होंगे। और इसका प्राइसिंग को लेकर अगर हम बात करें दोस्तों तो एक लाख चौबीस हज़ार इसका एक्स शोरूम प्राइस है। और ऑन रोड शोरूम प्राइस के लिए आप विजिट करें फिर पैंती रोड गोड्डा झारखंड, गोड्डा में है ये शोरूम शाह मोटर के नाम से। तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching, बहुत बहुत धन्यवाद।